हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल Gurmeet kitchen में। आज हम बनाएंगे चावल और मक्की की रोटी, जिनको बनाना बहुत ही आसान है। चलो बनाना शुरू करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सबसे पहले हम साग को फ्राई करेंगे। साग को फ्राई करने के लिए हमने एक कढ़ाई ली है, उसके बीच दो चम्मच तेल के ऐड किए हैं। तेल गर्म होने के बाद हमने एक चम्मच जीरा ऐड किया है। अब हम इसके बीच लहसुन डालेंगे। पाँच से सात कलियां हमने लहसुन की ली थी, इनको बारीक बारीक काट लिया था। लहसुन को थोड़ा सा फ्राई करेंगे। अब हम इसके बीच प्याज ऐड करेंगे। एक मीडियम साइज़ प्याज लिया था और उसको बारीक बारीक काट लिया था। प्याज को हम हल्का ब्राउन करेंगे। प्याज हमारा हल्का ब्राउन हो चुका है। अब हम इसके बीच दो इंच अदरक का टुकड़ा लिया था, उसको ऐड करेंगे और दो हरी मिर्च ऐड करेंगे। इनको अच्छे से भून लेंगे। अब हम इसके बीच टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर भी हमने एक मीडियम साइज लिया था। टमाटर को अच्छे से फ्राई करेंगे। अब हम इसके बीच साग ऐड करेंगे। साग हमने पहले ही बनाकर रखा हुआ था। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसके बीच हरा धनिया ऐड करेंगे। साग हमारा रेडी हो चुका है। साग को साइड पर रखकर अब हम पहले आटा गूंद लेंगे। सबसे पहले हम चावल का आटा गूंदेंगे। चावल का आटा गूंदने के लिए हमने 200 ग्राम के करीब चावल का आटा लिया है। इसको थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर गूंद लेंगे। ध्यान से देखिएगा, चावल का आटा गूंदने के लिए हम इसके बीच थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसको गूंदते जाएंगे। ऐसे मसलते हुए हम इसको अच्छे से गूंद लेंगे। देखिए हमारा आटा गूंद चुका है। बस इसको थोड़ा सा और मसलेंगे और अच्छे से गूंद लेंगे। चावल का आटा हमारा रेडी हो चुका है। अब हम मक्की का आटा गूंद लेंगे। सेम प्रोसेस से हम मक्की का आटा गूंदेंगे। ध्यान से देखिएगा, मक्की का आटा गूंदना बहुत ही आसान है। थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इसको अच्छे से गूंद लेंगे।
अब हम इसको मसलते हुए अच्छे से गूंद लेंगे। हमारा मक्की का आटा भी रेडी हो चुका है। देखिए हमारा मक्की का आटा कितना बढ़िया सा सॉफ्ट डो बनकर तैयार हो चुका है। मक्की का आटा गूंदने के लिए एक बात ध्यान रखिए कि इसके आटे को थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर अच्छे से गूंदना है। तो बहुत ही अच्छे तरीके से देखिए हमारा आटा गूंदकर तैयार हो चुका है। अब हम रोटी बनाएंगे। सबसे पहले हम चावल की रोटी बनाएंगे। चावल की रोटी बनाने के लिए हमने एक पेड़ा लिया है। इसको ऐसे थोड़ा सा हाथ से करके हम थोड़ा सा सूखा आटा लेंगे और चकले पे डालेंगे, थोड़ा सा हाथ में लगाएंगे और ऐसे करके हम रोटी को फैलाते जाएंगे। देखिए हमारी रोटी कितनी अच्छे से बन रही है, ना टूट रही है और बहुत ही अच्छे से बन रही है। आप भी इसी तरीके से अपनी रोटी बना सकते हैं। बहुत ही आसान है इसको बनाना, कोई मुश्किल काम नहीं है। देखिए हमारी कितने अच्छे से रोटी बन गई है। हमने इसके लिए ना कोई पॉलीथीन यूज़ किया, ना ही पानी लगाया, सूखे आटे को लगाकर हमने रोटी तैयार की है। कुछ लोग हाथ में पानी लगाकर रोटी बनाते हैं, लेकिन वो तवे पर चिपक जाती है। हमने इसको सूखे आटा लगाकर बनाया है। देखिए हमारी रोटी कितनी अच्छे से फूली थी। सेम वे से हमने सेकंड रोटी भी बना ली। देखिए हमारी रोटी कितने अच्छे से बन चुकी है। अब हम मक्की की रोटी बनाएंगे। सेम प्रोसेस से हम मक्की की रोटी बनाएंगे। इसको भी हम हाथों से थोड़ा सा करेंगे और चकले पर थोड़ा सा आटा लगाएंगे, सूखा आटा। वैसे ही हाथ पर लगाकर हम इसको हाथ को ऐसे घुमाते जाएंगे। देखिए हमारी रोटी कितने अच्छे से बन चुकी है, बिल्कुल टूटी नहीं है।
अगर कुछ लोग सोचते हैं कि ये हमारे वश में नहीं है, हम नहीं बना सकते, तो बिल्कुल गलत है। आप बना सकते हैं। ऐसे हमारे तरीके से बनाइए तो बहुत ही अच्छे तरीके से आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। देखिए हमारी रोटी कितनी अच्छे से बन चुकी है। हम इसके ऊपर देसी घी लगाएंगे। बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही बढ़िया रोटी बनकर हमारी तैयार हो चुकी है। चलिए हम इसको सर्व करते हैं।
मुझे कमेंट कर कर बताइएगा आपको कौन सी रोटी पसंद है, मक्की की या चावल की। अगर आपको साग की रेसिपी चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट कर कर बताइएगा, मैं आपके लिए साग की रेसिपी लेकर आऊँगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी लगी। और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.